आ, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं sach news jago। एक बार फिर से आपको बता दूं कि एक ऐसी वीडियो आप लोगों के बीच लाने जा रहा हूं जिस वीडियो को देखकर आप लोगों को एक अच्छी जानकारियां मिलेंगी। आ, मामला क्या है, मामला आप लोगों के बीच संदर्भित करता हूं। बताना चाहूँगा दोस्तों कि हमारे बीच वकील साहब जी जुड़ रहे हैं, आ, दिल्ली से हैं और रहने वाले तो यूपी के हैं, दिल्ली में अभी फ़िलहाल प्रैक्टिस कर रहे हैं। वकील साहब, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद अमित जी, thank you आपको, आपने मेरे को इस चैनल पे बुलाया। और मैं प्रैक्टिसिंग लॉयर हूँ दिल्ली सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट में, दिल्ली हाई कोर्ट में प्रैक्टिसिंग लॉयर हूँ।
आ, सर, हम जानना ये चाहेंगे कि आए दिन इस तरह के मामले आ रहे हैं जैसे शारीरिक संबंध प्रेम पूर्वक बनता है और बाद में पैसों के मामले में रेपिस्ट, आ, उसको समझ लीजिए रेप केस लगवाना किसी के बढ़ाने चढ़ाने में, अगर इस तरह की महिला करती है, यदि वो शादी शुदा है या ऐसे है बिना शादीशुदा भी है, बाद में रेपिस्ट का केस लगवाना चाहे तो क्या वो लगवा पाएगी?
जी, आजकल ये सब बहुत इजी है, महिलाओं के फेवर में बहुत सारे ऐसे कानून हैं जिसको मैं ये नहीं बोल रहा कि औरतों के साथ ज़्यादती नहीं होता, उनके साथ ऐसे गलत काम नहीं होते, लेकिन बहुत सारे ऐसे फॉल्स केसेस, बहुत ऐसे गलत केसेस लगा दिए जाते हैं सो that पैसा निकाला जा सके और अपने मनचाहा बहुत सारे काम करवाया जा सके, चाहे वो प्रॉपर्टी अपने नाम पे करानी हो या फिर पैसे लेने हो, बहुत सारी चीज़ें ऐसे चीज़ों के लिए कुछ महिलाएं ऐसा काम करती हैं।
जी।
और अगर आप मेट्रो सिटीज़ की मैं बात करूं, मैं दिल्ली में प्रैक्टिसिंग हूं, तो मैं बता दूं कि दिल्ली में से बहुत सारे फेक केसेस हमारे पास आते हैं जिसमें अपने हस्बैंड को या फिर कई केसेस तो ऐसे होते हैं जो कि अपनी, मैं एक रिसेंट एग्जांपल अगर आप परमिट करें तो मैं दे दूं।
जी।
एक महिला थी जिन्होंने अपनी बच्ची का, बच्ची के नाम से एलिगेशन लगाया कि उसके हस्बैंड ने उसका रेप किया हुआ है, जो कि टोटली फॉल्स था।
अच्छा। जी।
वो बाद में हम लोगों को समझा जब केस जैसे ऐसे डील करते गए, लेकिन फॉल्स एफआईआर अपनी बच्ची को इस, उसमें इम्प्लीकेट किया, दो साल की बच्ची, कि दो साल की बच्ची के साथ मेरे हस्बैंड ने ऐसा किया।
जी।
इसमें पॉक्सो लगता है, पॉक्सो जो कि बच्चों के साथ ऐसे कुछ दुर्व्यवहार होते हैं, गलत काम होते हैं, तो वैसे एक्ट लगते हैं जो काफ़ी स्ट्रिंजेंट उसमें लॉज है, काफ़ी ग्रीवियस पनिशमेंट है। तो एक औरत इस तरीके से भी यूज़, मिसयूज़, जो भी आप टर्म यूज़ करना चाहें कर सकती है। और ऐसे बहुत सारे जो रेप के केसेज है, बहुत सारे अगर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के बीच में कुछ साल तक रिलेशन अच्छा चलता है, अगर जैसे ही ख़त्म होने वाला होता है, ऐसे लगता है कि अब नहीं चल पाएगा, तो रेप के चार्जेस लग जाते हैं, सो that वो प्रेशर में आके मेरे से शादी कर सके, या फिर अगर उससे पैसे निकालना हो, कुछ पैसे ऐंठना हो, तो ये सारी चीज़ों के लिए रेप के केसेस बड़े आसानी से हमारे देश में लग जाते हैं अनफॉर्चुनेटली।
अगर सर बाद में वो सत्यापित होता है कि ये मतलब फेक था, तो फिर इस तरह के मामलों में किस तरह के केसेस, मतलब इसका रूल्स क्या होता है पूरा?
देखिए, अगर ऐसा होता है कि लड़की ने फेक केसेस किए हुए हैं तो आप उसके ऊपर डिफेमेशन का केस लगा सकते हैं, केस कोर्ट से झूठ बोलने का केस लगा सकते हैं।
जी।
लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आप इतने साल तक ये कानूनी, मैं इसको मकड़ा जाल बोलता हूँ इसको, क्योंकि जब आदमी इतना फंस जाता है तो वो अब सोचता है भाई मैं कैसे भी निकल के इससे बाहर चला जाऊँ, वो केस नहीं करना चाहता।
जी। जी।
लेकिन आपके पास हथियार है, कानूनी हथियार है, जित आप डिफेमेशन का केस डाल सकते हैं, यानी मानहानि का आप उसके ऊपर डाल सकते हैं।
जी।
उस, उसके बाद आप उसके दो चार ऐप से और भी एक्ट्स लगा सकते हैं because उसने कोर्ट के साथ झूठ बोला है। तो ये सारी चीज़ों का यूज़ करके आप उसे जेल भिजवा सकते हैं। बट लोग नहीं करना चाहते because वो सोचते हैं कैसे मैं करके ये कोर्ट कचहरी से बाहर निकल जाऊँ, क्योंकि लोग डरते हैं, क्योंकि ये इतना टाइम कंज्यूमिंग है कि लोग डर की वजह से नहीं जाना चाहते हैं।
और सर एक बात बताइए, यदि साक्ष्य होता है, यदि लड़का के पास साक्ष्य हो कि पैसे मांग रहा हो, ब्लैकमेल कर रही हो लड़की, अगर साक्ष्य मिलते हैं तब फिर इसमें कोर्ट क्या करेगी?
देखिए, ऐसे केसेस में तो बरी कर देती है लड़के को, अगर लगता है कि ऐसा कुछ हो सकता है तो उसको क्या करना चाहिए कि एविडेंस कलेक्ट करके रखना चाहिए। जैसे कि अगर, जैसे मैंने बताया कि अगर कोई उसके साथ ऑलरेडी रिलेशन था, कंसेंसुअल रिलेशन था, आपने सेक्स किया, आप एक दूसरे के साथ सो, ये आप दोनों लोगों ने आप, आपसी सहमति से किया, तो ऑब्वियसली जब आपके रिलेशंस अच्छे थे तो आपके पास कुछ चैटिंग होगा, आपका फ़ोन पे डिस्कशन होगा, आपने कुछ पैसे का लेन देन किया होगा, कुछ ट्रांसफ़र किया होगा आपने, या फिर ऐसे कुछ बात जिसमें आपका झगड़ा हुआ हो, फाइट हुआ हो, ये सारी चीज़ें आपके पास होंगी ही because किसी के साथ आप रिलेशनशिप में होते हैं या फिर किसी के साथ आपका कोई भी रिश्ता होता है तो हर किसी के पास कॉल डिटेल्स होता है आपका। अगर किसी ऐसे जगह पे एलिगेशन लग रहा है कि कोई पर्टिकुलर प्लेस पे किया है तो आपका सीसीटीवी कैमरा के रिकॉर्डिंग मिल सकते हैं। होटल का अगर जिक्र है तो सारे होटल्स में आजकल सीसीटीवी फुटेज होते हैं। आपका जीपीएस का लोकेशन ट्रेस करके यूज़ हो सकता है कि आप उस जगह पे उस पर्टिकुलर टाइम पे थे या नहीं, आपका चैटिंग हुआ रहेगा, कुछ बात हुआ रहेगा, ये सारी चीज़ों को आप यूज़ करके कोर्ट के सामने प्रोड्यूस कर सकते हैं और कोर्ट को अगर लगता है कि हाँ आप सही बोले तो आपको बरी किया जा सकता है।
थे या नहीं थे? सर इस तरह के मामलों में यदि साक्ष्य पूरे मिलते हैं, या कॉल रिकॉर्डिंग मान लीजिए आपको ब्लैकमेल कर रहा हो या पैसे की डिमांड कर रहा हो और साक्ष्य मिलते हैं, तो इस तरह के मामलों में कोर्ट उस लड़की के ऊपर क्या करेगी?
देखिए, एक पर्टिकुलर केस में कोर्ट एक पर्टिकुलर तरह के ही जजमेंट देती है। अगर रेप का कोई मैटर चला है तो रेप से रिलेटेड ही देगी। आपको अगेन उस लड़की के ऊपर दूसरे केसेस चार्ज करने होंगे, उसके ऊपर दूसरे केस करने होंगे। Then because ये जजमेंट जो आपके फेवर में आएगा वो जजमेंट को लेके, वो कोर्ट का ऑर्डर को लेके आप दूसरे केसेस कर सकते हैं लड़की के ऊपर, सो that उसको पनिशमेंट मिल सके। उस केस में कोर्ट आपको कोई रिलीफ नहीं देगी अनलेस एंड अनटिल आप, आप रॉन्ग अगर प्रूफ हो जाती है लड़की गलत है तो आपको रिलीफ देगी कि आपको जेल में नहीं डालेगी रेप के चार्जेस के अंडर में।
उसके ऊपर कोई कार्रवाई का चांस?
कार्रवाई का चांस बिल्कुल बनता है। आप लड़की के ऊपर केसेस कर सकते हैं, कोर्ट से झूठ बोलने का मैटर, आपको डिफेम करने का मैटर, आपका रेपुटेशन ख़राब करने का मैटर, ये सारी चीज़ों को लेके अलग से आपको केस फाइल करना पड़ेगा।
और चलिए सर, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी और आशा करता हूं दोस्तों कि इसके बहुत लोग भुक्तभोगी होंगे, बहुत लोग इससे हरासमेंट भी हो जाते हैं, काफ़ी परेशान हो जाते हैं। हालांकि आपको डरना नहीं है, कानून सबके लिए बराबर है, वो लड़का हो चाहे लड़की हो। और सर ऐसा करना भी नहीं चाहिए।
बिल्कुल।
आ, ऐसा जो करता है उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं तो यही बोलूँगा कि आप कानून का मिसयूज़ बिल्कुल नहीं करें, बिकॉज़ अगर लड़का ने आपके ऊपर केस कर दिया, अगर आपने उसके साथ ऐसा कुछ किया हुआ है, उसने केस कर दिया, तो आप कहीं के नहीं रहेंगे, आप समाज में मुंह दिखाने तक लायक नहीं रहेंगे, शायद आपकी लाइफ भी बर्बाद हो सकती है। तो उन सारी औरतों से, लड़कियों से रिक्वेस्ट है कि वो अगर कानून का मिसयूज करने का एक परसेंट भी दिमाग में आए तो प्लीज़ नहीं करें, बिकॉज़ हमारे अगेंस्ट भी ये जा सकता है।
थैंक यू सर, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी। आ, सर आपके चैनल पे विजिट करने के लिए क्या करना होगा?
सर मेरा चैनल है मेरे नाम से, रवि एस गुप्ता के नाम से, आप सर्च कर सकते हैं, वो आपको मिल जाएगा। वो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसमें बहुत सारे ऐसे मैंने वीडियो, शॉर्ट वीडियोस डाले हुए हैं जिसे आपको हेल्प मिल सकता है। ऐसे जैसे कि आपने रेप के बारे में बताया, तो ऐसे मैटर्स में बेल कैसे आसानी से ले सकते हैं, कौन से कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं, क्या बेसिक फॉर्मेलिटीज होती है, ये सारे डिटेल्स मैंने डाले हुए हैं।
और सर बहुत अच्छा लगा आपको, बहुत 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 धन्यवाद सर। विनम्रता के साथ आप सभी को सादर प्रणाम, धन्यवाद।